तो हेलो दोस्तों, कई बार आपके साथ ऐसा हुआ होगा कि आपने सुना कि एक बंदा जो वेल सेटल्ड था, बहुत हाईली पेड था, उसने एकाएक अपनी नौकरी से रिजाइन कर दिया और उसने बोला कि अब मैं घर पे बैठ के कुछ राइटिंग वर्क करूंगा, कुछ अपनी हॉबी को परसू करूंगा। कभी-कभी आपका मन हुआ होगा कि यार ये जॉब जो मैं इससे इतना पैसा कमा रहा हूं, इस, ये सारी मेरी नीड पूरी कर रही है, सारी वांट, सारे डिजायर, लेकिन फिर भी मैं एक छोटा दूसरा जॉब करना चाहता हूं जिसमें शायद कम पैसा हो लेकिन सेटिस्फेक्शन ज्यादा हो। कभी-कभी हमारा मन करता है कि हम ब्यूरोक्रेसी यानी जो आईएएस, आईपीएस, इनको देख के बड़े खुश होते हैं। Even if we are at very very high stage, लाखों करोड़ों कमा रहे हैं, लेकिन हम वो जॉब करना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि हमें लगता है वहां हमें ज्यादा सेटिस्फेक्शन मिलेगा। मेरा नाम धनंजय है, मैं इस चैनल पे आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं मनी, सेविंग और उसके जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं इनके बारे में। और मैंने ये पूरा का पूरा एपिसोड, ये पूरा का पूरा वीडियो बनाया है इस बुक पे, Psychology of Money. याद रखिए यार, मेरा चैनल इस पे सब्सक्राइबर कम है लेकिन आपको क्वालिटी कंटेंट मिलेगा, तो मेरा रिक्वेस्ट होगा आखिरी तक इस वीडियो को देखिएगा, आपकी आंखें खुलने वाली हैं, ये तो मेरा पक्का आपसे रिक्वेस्ट होगा और आपके साथ मेरा ये वादा है। चलिए आप लोग, हम लोग शुरू करते हैं कि ये सेविंग है क्या, मनी है क्या। इसके, इसको मैंने इस पूरे वीडियो में समझाने के लिए कुल मिला के मैंने फोर पॉइंट्स प्लान किए हैं। फोर पॉइंट्स के थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि सेविंग क्या होता है, मनी क्या होता है। मनी के बारे में बोला है इस बुक में कि money relies more on psychology than finance, यानी ये काफी हद तक आपकी साइकोलॉजी का खेल है, काफी हद तक आपके दिमाग का, साइकोलॉजी का खेल है, काफी हद तक आपके दिमाग का खेल है। So money relies more on psychology than finance. तो साइकोलॉजी क्या होती है? साइकोलॉजी होती है हमारी थॉट प्रोसेस, हमारा जो बिलीफ सिस्टम, वहां से हम मनी को आगे लेके जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, सेविंग क्या होता है। सो मनी आप जानते हो, मनी जिससे हम चीजें खरीद सकते हैं, एक्सचेंज जिससे करते हैं हम गुड्स या सर्विसेज की, जिससे हम कोई भी अपनी डिजायर, अपनी वांट, अपने नीड फुलफिल करते हैं, जो हमें लाइफ जीने के लिए चाहिए होता है, वही पैसा होता है। पैसा आता कहाँ से? हम अर्न करते हैं। अर्न कहाँ से करते हैं? मेहनत करके। कुछ पैसिव इनकम होता है, कुछ रेंटल प्रॉपर्टीज हमने दे रखी होती हैं, हमारे टेनेंट होते हैं वो हमें किराया देते हैं। हम काम करते हैं तो हमें जो कंपनी है वो सैलरी देती है। अगर हम बिजनेस करते हैं तो हम चीज़ों को बेचते हैं, सर्विसेज देते हैं, उसकी बदौलत हमें पैसा मिलता है। तो ये सारी चीज़ें देसी लैंग्वेज में मनी है। अब सेविंग क्या होता है यार? सेविंग होता है उन पैसों को हमें अगर बचाना है, ढंग से बचाना आ गया तो वो हमारे लिए सेविंग है। अब saving can be created by spending less, एक तरीका हो गया, you can spend less if you are you if you desire less, and if you desire less you don't care what others are saying about you. तो सिंपल सा ये तीन लाइन जो मैंने बोला है कि अगर आप खर्च कम करेंगे, अगर आपको ज्यादा खर्चा कम करना है तो आप ज्यादा सेव करेंगे, खर्चा कम करना है तो सेव ज्यादा होगा, और अगर सेव ज्यादा करते हैं आप तो आपकी इच्छाएं कम होंगी, और इच्छाएं कम होंगी तो आपको क्या फर्क पड़ता कि वर्मा जी, गुप्ता जी, शर्मा जी आपके बारे में क्या कह रहे हैं। सो, दूसरी बात इसमें बताया गया है कि आपको क्या कोई स्पेसिफिक रीजन चाहिए सेविंग करने के लिए? यार आपको कोई स्पेसिफिक रीजन क्यों चाहिए सेविंग करने के लिए? कई लोग गाड़ी खरीदने के लिए सेव करते हैं, कई लोग नया घर बनाने के लिए सेव करते हैं, कई लोग बच्चे की को या खुद को बाहर घुमाने के लिए, उसको लग्जूरियस चीजें देने के लिए सेविंग करते हैं। मेरा मानना है कि सेविंग बिना किसी रीजन के होना चाहिए, क्योंकि सेविंग अगर आप बिना किसी रीजन के करते हो तो बाद में वो बहुत सारे रीजंस देता है आपके एंजॉय करने के लिए। तो चलिए इस पूरे कन्वर्सेशन को लेके चलते हैं चार पॉइंट्स में, और ये सारे के सारे मैंने इसी बुक से उठाए हैं। तो पहला मैं पॉइंट देने वाला हूं व्हाट इज सेविंग, दूसरा what psychology of money book says, वो बुक क्या कहती है, तीसरा how to save money, money बचाने के तरीके क्या हो सकते हैं, चौथा मैं पॉइंट बताऊंगा बेनिफिट्स ऑफ सेविंग मनी। ये जो बेनिफिट्स ऑफ सेविंग मनी है इसमें भी मैं कई चीजें आपको ब्रेक कर करके बताऊंगा, तो आखिरी तक प्लीज रहना। व्हाट इज सेविंग मैंने बता दिया, पैसे बचाने के तरीके को आप सेविंग कह सकते हो। आ, ये बेसिकली आपको कोई रीजन नहीं होना चाहिए आ, कि पैसा बचाना इसलिए, आप बस बचाने के लिए बचाओ। अगर आप बचाने के लिए पैसा बचाते हो तो भी आपको ये आगे चल के हेल्प करेगा। पैसा बचाने का सिंपल सा मतलब है उसको ऐसी जगह पार्क करो जहां से आप जनरली वहां से निकाल के खर्चा ना कर पाओ। और आजकल एक स्टेप इससे और आगे बढ़ते हैं और उस पैसे को हम कहीं ना कहीं इन्वेस्ट करते हैं। इस बुक में लेखक ने यह बोला है कि यार even if you are getting zero percent interest saving पे, कई कई देशों में जीरो परसेंट इंटरेस्ट भी है, वहां तो भी वो पैसा आपको इतना ज्यादा फ्रीडम देता है कि आप उसके आगे आप लाइफ में कुछ भी कर सकते हो आगे चल के। मतलब वो आपको कई कई सारी टेंशन से बचाता है, फ्लेक्सिबिलिटी देता है। तो ये सब हम बेनिफिट्स ऑफ सेविंग मनी में बात करेंगे। तो सेविंग आप समझ गए। दूसरी बात करते हैं what psychology of money book says. ये बुक क्या कहती है? ये बुक बहुत सारी बातें कहती है। ये बुक कहती है कि बेनिफिट्स बहुत सारे सेविंग के होते हैं। कई ये बुक कहती है कि आपको केवल गुड परचेजेस के लिए सेव नहीं करना चाहिए। ये बुक कहती है कि आप केवल सेव करने के उद्देश्य से सेव करिए। ये बुक कहती है कि काफी हद तक ये दिमाग का खेल है रेदर देन फाइनेंस है। अगर आपने कोई चीज प्लान कर लिया और आपके दिमाग में आ गया तो आप जो भी पैसा आपके पास आता है उसमें से सेविंग का पार्ट अलग रखते हैं, रिमेनिंग पार्ट को आप खर्च करते हैं। ये बुक कहती है कि अगर आपने सेविंग का तरीका, सेविंग को अपने प्लानिंग में रख लिया तो डेफिनेटली आप खर्चे कम करेंगे, और खर्चे कम करते हैं तो आप केयर कम करेंगे लोगों की, जैसा मैंने पहले बताया। तो इस बुक को अगर आप पढ़ते हैं, मैंने तो इसमें सेव मनी वाला दसवां चैप्टर से ये वीडियो प्लान किया है, जिसमें मैंने पेज नंबर 106 ऑनवर्ड्स पॉइंट लिया है। अगर आप ये बुक पढ़ो तो मैं रिकमेंड करूंगा आप पढ़ो जरूर। तो सेविंग के बारे में बुक क्या कहती है, एक बेसिक सा तरीका मैंने बता दिया। अब how to save money, इसके बारे में बात कर लेते हैं। बेसिकली सेव करने के पचास सौ तरीके हो सकते हैं। सेव uh, कैसे करो ये आपकी अपनी प्लानिंग पे डिपेंड करता है कि आप अपनी मनी को सेव करते हैं डायरेक्टली एक जगह पार्क करके, अपने मनी को सेव करते हैं डायरेक्टली ऐसी जगह इन्वेस्ट करके जहां पे वो लिक्विड या थोड़ा सा सॉलिड मनी हो। लिक्विड मतलब जहां से तुरंत आप निकाल सकें, थोड़ा सॉलिड मैं बोल सकता हूं जहां से आपको थोड़ा टाइम लगे, यानी आप उसे इन्वेस्ट कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट प्रोसीजर्स में। तो सेविंग सेव मनी करने के बहुत सारे तरीके खुद आप डेवलप कर सकते हो। मैंने इस पॉइंट को इसलिए रखा है सो that आपके दिमाग में एक हो कि सेव कैसे करें, तो मेथड्स क्या होना चाहिए सेव करने का। उसके बाद जो मैं बताऊंगा ये फोर्थ पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है, बेनिफिट्स ऑफ सेविंग मनी। तो बेनिफिट्स ऑफ सेविंग मनी में सबसे पहले hedging against life's inevitable abilities, यानी आप अपने लाइफ के उन सारे मौकों के, के लिए इसको आप हेज कर रहे हैं, मतलब इसका एक बैकअप ले रहे हैं। इसका एक देसी लैंग्वेज में बोला जाए तो आप उन सारे चीजों को जो अनफोर्सीन है, कुछ भी आ सकती हैं आपके लाइफ में, उनके अगेंस्ट में एक प्रोटेक्शन ले रहे हैं। जैसे हम इंश्योरेंस लेते हैं लाइफ में, क्या कहता है इंश्योरेंस की कुछ उल्टा सीधा हो गया तो हमारी फैमिली प्रोटेक्ट रहेगी। तो सेविंग करने से आप ऐसे अदृश्य चीजों की जो फ्यूचर में आ सकती हैं उन पे आप एक इंश्योरेंस ले रहे हैं, उनको आप एक हराने का मद्दा रख रहे हैं कि अब वो आपका कुछ खास बिगाड़ नहीं सकती हैं। जैसे कुछ साल पहले, दो तीन साल पहले एक बड़ा महामारी आया गया था पूरे विश्व में, कोविड था। कोविड के टाइम में वो सारे लोग शैटर्ड हो गए थे, परेशान हो गए थे जिनके पास सेविंग नहीं थी। प्राइवेट नौकरी थी, नौकरी में कुछ टाइम तो कंपनी ने पैसे दिए, उसके बाद देने बंद कर लिए। और ख़ास तौर पे जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लोग थे वो सबसे ज़्यादा परेशान थे, जहाँ पे उनको दिक्कत आ गई, उनकी लाइफ चलाने में दिक्कत आ गई। कुछ लोग you know बाहर के डोनेशन पे डिपेंड करने लगे, ऐसे लाखों फैमिलीज थी। तो उन चीज़ों के अगेंस्ट आपको हेज करता है। Gaining control over the time, यार कंट्रोलिंग ओवर द टाइम, ये जो दूसरा पॉइंट मैंने लिखा, gaining control over the time, this one is really very very useful and for everyone. अगर आपने टाइम पे कंट्रोल कर दिया, यानी आपने अपनी टाइम को खरीद लिया, पैसा है आपके पास, आप, आप आपके पास आप कोई भी चीज डिसाइड थोड़ा बाद में कर सकते हो, आप अभी डिसीजन के बाद बजाय थोड़ा और सोचने का समय ले सकते हो क्योंकि आपके पास ऑप्शन है। तो आपने टाइम को एक तरह से कंट्रोल कर लिया पैसे की बदौलत। आपको आ, कल जाना है कहीं पे, छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूं, ट्रेन से जाना है, आपके पास पैसा है, आप कल सुबह निकल गए फ्लाइट से, तो चीजों को आप कंट्रोल कर सकते हो, समय को कंट्रोल कर सकते हो पैसे से। जो थर्ड पॉइंट दे रहा हूं, gives you option and flexibility to wait the right opportunity. This one is again very important. कई बार, जैसा मैंने पहले बोला स्टार्टिंग में, कि कई बार हमें ऐसा लगता है कि हम यार ये पर्टिकुलर जॉब हमें ज़्यादा सेटिस्फेक्शन देता है, लेकिन उसमें सैलरी कम है। उस जॉब में हमें दिक्कत ये हो रही है कि यार हमारे खर्चे कैसे चलेंगे क्योंकि हमारे पास पैसे ही नहीं है। हमारी जो ज़रूरतें हैं वो उसी जॉब से पूरी होती हैं, लेकिन जो दूसरा जॉब है उसमें दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार रुपये कम मिलते हैं, लेकिन हमें वो ज़्यादा, हमें लगता है वो वहाँ पे अगर मैं काम करूँगा तो मुझे ज़्यादा खुशी होगी। तो ये जो पैसा है ना, वो आपको सेविंग, आपको मनी, आपको वो अपॉर्चुनिटी देती है, वो भी चूज कर सकते हो, रिटायर हो सकते हो, बैठ के अपना लिखो, पढ़ो, वीडियो बनाओ, व्हाटएवर। तो ये एक सबसे बड़ा काम है। कई बार आपको लगता है कि आपको एक घर सेल करना है, आप डेस्परेट सेलर हो, पैसे चाहिए आपको, किसी ने आपका मौके का फायदा उठाया और आपका पाँच करोड़ की प्रॉपर्टी को उसने दिया चार करोड़ पचास लाख। अब अगर आपके पास पैसा होता तो आप क्या करते? आप वेट करते, नहीं जी मेरे को सिक्स करोड़ फिफ्टी लाख चाहिए, देते हो तो दो, नहीं तो जाओ। और ऐसे केस में हमेशा आपको बेटर डील मिलता। तो ये पैसा और सेविंग आपको अपॉर्चुनिटी देती है, बाकी चीजें नहीं दे सकती है। उसके बाद आ जाते हैं gives freedom to choose the things to do which was your childhood dream. Your childhood dream, childhood जो एक सपना होता है ना कि हम लाइफ में ये करें, वर्ल्ड टूर करें, कुछ ये बनाएंगे, एक ऐसा घर बनाएंगे जहाँ पे ऐसे करेंगे, खेल का ग्राउंड बनाएंगे, बैडमिंटन खेलेंगे, टेनिस कोर्ट बनाएंगे, स्विमिंग पूल बनाएंगे। ये जो हमारा चाइल्डहुड ड्रीम होता है उसको पूरा करने का फ्रीडम कौन देता है? पैसा, सेविंग। तो सेविंग के इतने फायदे हैं, तो हम सेविंग कब से स्टार्ट करें, ये एक प्रॉब्लम होता है हमारे पास। हमें नहीं लगता कि हम कब से स्टार्ट करना चाहिए। तो यार एक स्टेटमेंट होता है मनी में कि आज से अगर आपको सद्बुद्धि आ गई तो आज से स्टार्ट करो, कोई बात नहीं, कम होगा, लेट हो चुका है, लेकिन कुछ तो होगा, बेटर तो होगा, something is going to be better than today's situation. आगे आने वाला समय आज के इस समय से बेटर होगा, ये तो पक्का है। एक बेटर हैबिट डेवलप होगी, अननेसेसरी एक्सपेंडिचर्स कम होंगे, तो आने वाला समय आपका बहुत अच्छा बीतेगा। तो I hope by this way आपको ये वीडियो कुछ ना कुछ नॉक करेगी। So thank you very much, bye bye, take care.